नमस्टकार बच्चों आज अपनी आपकी कख्षा साथ का दूसरा ध्याए पढ़ेंगे जिसका नाम है नए राजा और उनके रज्य देखो हमने पहले चप्टर में पढ़ाए कि हजार वर्षों के दोरान क्या क्या गठित हुआ अब उसके बाद जब अपनी सात्वी स्ताबदी के आगे का इतिहास पढ़ने जा रहे हैं तो सात्वी स्ताबदी के बाद नए राजे बनने शुरू है उनके राजा किस परकार के थे, किस वंस से आये थे, किस अधार पर वो राजा बने थे, किस किस परकार के थे वो उनका परशाशन कैसा था उनका सासन किस परकार का था किस अधार पर उनकी परशाशन की कारियां या गतिविदियाँ शुरू होते थी और प्रिपूर्ण होती थी उसके बारे में अपने पड़ेंगे इस चेब्टर के अंदर तो देखिए अपका पहला जो point शुरू होता है वो point है कि नए राजवंसों का उधे कि ये जो राजा आये थे नए उनका उधे किस परकार से हुआ जैसा कि मैंने वज़त आया कि वो कहां से आये थे किस बंस के लोग थे तो नए राजवंसों का उधे किस परकार से हुआ, देखो उसमें क्या है, बहुत बड़े-बड़े भूस्वामी हुआ करते थे भूस्वामी का मतलब है, जिनको भूमियां पराप्त हुई थी ठीक है, या जिनके पास बहुत जादा भूमी थी, दूसरा सामन्त, या उनको परती क्या हुदते थे उदार और वफादार हुआ करते थे उदार और वफादार हुआ करते थे, अपने राजा के कारियों की पूर्ती किया करते थे इनको महामत महावत या फिर, क्या है, एक तो इनको क्या कहते थे, महावत कहते थे, और या सामन्त के रुप में इनको मानेता प्राप्त थी एक तो महा परी मताहत मताहत या सामन्त इनको कहते थे ये उपलबदीन वो कहा है प्राप्त हुआ करते थे ये सामन्त या महात्त क्या करते थे अपने राजा के लिए क्या लाया करते थे उपहार लाया करते थे उनकी यहां क्या लगाया करते थे हाजरे लगाया करते थे अपनी इनके कारिया क्या हुआ करते थे महात महात सरी मताहत और सामन्त की कारिया क्या हुआ करते थे उपहार लाना अपने राजाओं की हाजरे लगाना और तीसरा इनका कारिय हुआ करता था क्या कारिय हुआ करता था कि ये सिन्ने सहायता दिया करते थे सिन्ने सहायता दिया करते थे जब कभी भी किसको राजा कुआ सकता होती थी अब देखिए कि इनके पास क्या है सैनिक सकती थी भूर्षवामी थे, भूमी, के मालक वगा करते थे बड़ी ज़्यादा भूमी के और धीरे धिन के इनकी क्या हुआ करते थी, उन्यतपी बढ़ती जाते थी, उन्यत्य ये करते रहते थे तो कई बार क्या है ये बहुत जादा बड़े जमीनदार या मतलब आप कह सकते हो बड़े सामंत बन जाते थे इनके पास अधिक सत्ता हो जाते थी या इनके पास भूमी या संपद्दा बहुत जादा हासिल हो जाते थी तो ये अपने आपको क्या है, महा सामंत गोसित किया गरते थे, या महा मंडलेश्वर, अपने आपको कहने लग जाते थे, कि इन्ही सामंतों के पास क्या है, जब संपद्धा हो जाती थी, तो ये क्या करने लग जाते थे उसको, अपने आपको महा सामंत या महा मंडलेश्वर कहते थे, महामंडलेश्वर का मतलब क्या है महामंडलेश्वर का अर्थ है, पूरे मंडल का पूरे मंडल यानि उसमें जीला कह सकते हुआ पूरे मंडल का राजा या पूरे मंडल का स्वामी पूरे मंडल का स्वामी क्या होता था, मंडलेश्वर होता थे तो ये कारिये इनके दुवारा करवाए जाते थे जब कभी भी क्या है इनके पास है संपद्धा अधिक मातरा में हो जाती थे नेक्स्ट ये क्या क्या करते थे कि जब ये उपादी इनकों मिली होती थे लेकिन कई बार क्या करते थे कि जब समपद्धा जादा हो जाती थी तो ये क्या करते थे अपने राजा जो भी इनका राजा हुआ गरता थे हाला कि ये वफादार या उद्धार होते थे राजा खिराब, लेकिन कई बार या कई उद्धारणों में ऐसा हुआ है कि इन्होंने अपने राजा का क्या है कहना मानना या उनके सासन का विरोध करना सुरू कर दिया और उसकी जगह खुद क्या हो गए सिहासन रूड हो गए उनके जगह क्या हो गए खुदे सिहासन रूड हो गए मतलब खुदे राजा बन गए खुद ने क्या है सब्ता हासिल कर ले इस परकार का उधारन क्या है दक्कन के राष्ट्र कूट दक्कन के जो राष्ट्र कूट वंस है राष्ट्र कूट वंस जो है उन्होंने पेस किया जब दक्कन के राष्ट्र कूट वंस ने ऐसा क्या है उधान पेस किया ये क्या है चालुक्यों के अधिन नस्त सामंत थे किन के अधिन है चालुक्यों के अधिन क्या थे सामंती का कारिय किया करते थे लेकिन एक दिन क्या है राष्ट्रकुटों के परधान दंती दुर्ग ने राष्ट्रकुटों के परधान दंती दुर्ग ने क् विरोध कर दिया किसका चालुक के समराट का चालुक के राजाओं का और अपना अलग से सासने प्रारम कर दिया और उसके पशात उसने क्या है हिंडे घरब या जिसको कहते हैं सोने के गरब नाम का अनुस्थान करवाया दंति दुर्ग ने उसके बाद क्या करवाया एक हिंडे गरब जिसका अर्थ होता है सोने का गरब ये अनुस्ठान करवाया अनुस्ठान का मतलब क्या हो गया एक परकार से यग्य करवाया उसमें अनुस्ठान या यग्य करवाया और ऐसा माना जाता था कि ये यग्य करवाने वाला क्या बन जाए अगर वो जाती से जनम से शत्रिय नहीं है तो वहें इस यग्य को करवाने के बाद क्षुत्रिय बन सकता है इसे यग्य की ऐसी माननेता प्रात थी उस समय कुछ ये तो कहा है फिर भी अलग-अलग परकार के वन्सों से आते हैं जैसे उधारन मिलता है कि कुछ व्यवशाई वरग के लोग थे व्यवशाई वरग के लोग थे उन्होंने भी ऐसा किया अपने राजा के खिलाफ विरोध कर दिया यानि ये तो क्या थे सामन्त थे अब व्यवशाई वरग के लोग भी कुछ ऐसे हैं जैसे गुजर परतिहार वन्स के जो सासक है गुजर परतिहारवन्स के जो साशक हैं वो पहले शुरुवात में ब्रह्मन थे वो शुरुवात में क्या थे ब्रह्मन थे गुजर परतिहार ये जो वन्सकी साशक हैं वो शुरू में क्या थे ब्रह्मन थे लेकिन बाद में इन्होंने क्या है अपने शन्यकोशल का इस्तेमाल किया और क्या है मिशाल के तोर पर कदम मियूर सर्मन और गुझला परति हारवस के जो लोग हैं वो ब्रामन थे लेकिन बावजूद अपने इस पैशे को छोड़ कर ब्रामन वरग के पैशे को छोड़ कर उसने क्या कर दिया कहा कहा करनाटक करनाटक या फिर राजस्थान इन दो स्थानों पर अपना सासन बहुत ही अच्छे तरीकेश इन्होंने बहन किया यानि भले ही ये क्या थे जाती से क्या थे व्रामन थे लेकिन फिर भी इन्होंने क्या है जो करनाटक और रजस्थान का जो छेतर है वहाँ पर सफलता पुर्वक अपना राज्य स्थापित किया और स्तरिये के रूप में या स्तरिये राजाओं के तरह ही इन्होंने क्या है अपना सासने संभाला ये तो हो गया अपना पहला पॉइंट नेक्स्ट पॉइंट जलता है राज्यों में परसासन तो पहले पॉइंट के इंदर गत क्या होता है राज्यों में परसासन इसके बारे में भी पढ़ते हैं अपने कि जो कई राजा थे वो अपने आपको क्या है उपाधी दिया करते थे अपने क्या है राज्यों के परशासन के बारे में पढ़ेंगे यानि परशासन कार्थ क्या होता है वहां जो है राज्य किस परकार से चलाया जाता था किस परकार से कर लिये जाते थे किस परकार से राज्य के सेन्य को विवस्ता को समाला जाता था किस परकार से राज्य जो है बड़ी बड़ी उपाधियां दिया जा दे देते थे बड़ी बड़ी उपाधिय देते थे जैसे महाराजा धिराज महाराजा धिराज यानि सभी राजाओं का राजा या फिरे विकर्मा धित्य जो था उसने कहा है अपने आपको महाराजा धिराज की उपाधि धी थी इसके तिर भूवन चक्रवर्ति ये क्या है उपादी दी अपने आपको इसका मतलब है तिनो भूनो का स्वामी तिनो भूनो का मतलब हो गया वह पताल लोग और देव लोग जिसको कहते है और यहां धरती लोग तिनो भूनो का क्या है? वह स्वामी हो गया इस परकार के ostatट वह अपने हेंको पादी दिया करते थे और सत्ता चलाने के लिए वह क्या किया करते थे? किसान व्यापारी समंत सेना आदी जो भाग थे रज्य के उनका क्या है इस्तेमाल क्या करते थे उनके साथ अपनी सत्ता की साज्यदारे क्या करते थे कि मैं तो कून वर्ग ओ रहा है ब्रह्मन ब्रह्मन वर्गे इन सभी वर्गों के लोगों के साथ वो क्या है अपनी सत्ता की साज्यदारी क्या करते थे इनकी साज्यता से वो क्या है अपनी सत्ता को चलाया करते थे तो अभी देखते हैं कि ये तो क्या है सायक तत्व हो गए टेक्स का क्या सिस्टम था कर किस प्रकार से लिए जाते थे देखो कर जो है वो किसान वरग के लोग है पशुपालक है कारिगर है संसादन एकठा करने के लिए इनका इस्तिमाल क्या करते थे संसादन का मतलब हो गया किसान पशुपालक या व्यपारी ये जो लोग हैं इन से क्या संसादनी खटा करने का मतलब है किसान से अनाज वगेर के कुप्ति करवाना अपसु पालकों से पसु से रिलेटर जो चीजे हैं वो या किर्शी उपज, वन उपज इनका इस्तेमाल करना वेपारियों से धनी कठा करना इनके दोरह वो क्या है जरूरत के जवी संसादनों का की पूर्ती की अगरते थे जिनको एक तरह से लगान भी का जा सकता है कई स्तानों पर क्या है ये जबरदस्ती वुसूला जाता था और कई जगयों से क्या है ये लगान के नाम से या कर के नाम से क्या है लिया जाता था सधान तोर पर ठीक है जबरन भी वसूल किया जा सकता था वेपारी वरग से भी क्या है राजसव लिया जाता था वेपारी वरग से भी क्या लिया जाता था राजसव या लगाने लिया जाता था तो इस परकार से क्या है वो परशासन को चलाने के लिए धनी कठा किया गरते थे राजा ये जो संसादनी कठा हुआ करते थे ये कह थे वितिय आधार थे इनके दोरा जो प्राप्त राजसव था या टेक्स हुआ करता था ये सारे के सारे क्या थे वितिय आधार थे वितिय आधार थे किसके लिए रज्य को चलाने के लिए रज्य को संचालन करने के लिए ये क्या संसादने वितिय आधार के रूप में कारिय किया करते थे क्योंकि राजाओं को क्या करना होता था अपनी सक्ति परदिर्शन के लिए बड़े बड़े मंदिर बनवाना दुरुग बनवाना युद करना और उन युदों से भी क्या है लूट के रूप में धनी कठा करना ये कार्ये क्या है राजा जिसके लिए ये संसाधन जो है ये राजसव जो है वो काम में आया करते थे अब ये जो टेक्स है ये वसूल कौन किया गरता था टेक्स है या राजसव वसूल करने का कारिय किस किस का था भी जाद तर राजसव वसूल करने का कारिय है किनका होता था राजा के परिवार का होता था राजा के परिवार का ही कारिय हुआ गरता था राच्छव इकठा करने का ठीक है जितने भी पदा दिकारी निक्त किये जाते थे वो या तो राजा के परिवार के ही लोग या राजा के रिष्टेदार जो हुआ करते थे वुनी को क्या है निकट समंदियों को ही इन अहुदों पर निक्त किया जाता था और यहां तक कि ये पदा दिकारी जो होते थे ये जो पदा दिकारी होते थे वसूल करने वाले वो क्या होते थे इनका कारिये वंसानु करम होता था यानि एक जो पदा दिकारी न्युक्त किया गया है उसके बाद उसका पुत्तर उसके बाद उसका पुत्तर इस परकार के कारिया किया करते थे एक धान मिलता है इसी परकार का की कर किस परकार से वसुल किया जाता था तो तमिल नडू में चोलवंस का इसासन हुआ करता था और वहां के अभी लेक से ग्यात होता है कि उस समें 400 परकार के कर लगाए हुए थे 400 परकार के कर इतने सारे कर के हैं लगाए हुए थे हलांकि उस समें क्या है संपद्दा अच्छी थी किसानों के पास जमीन अच्छी थी वेपार का वेपार अच्छा था तो यह टेक्स भी क्या है उनके लिए कुछ जादा नहीं थे लेकिन 400 परकार के कर लगाए हुए थे कहां तमिल के चोल राजाओं का अभी लेक मिलता है जिसके अनुशार क्या है 400 परकार के करों के सुचक सब्द मिलते हैं जैसे वेटी सबसे ज़्यादा फैमेस कौन सा है वेटी वेटी का मतलब है कि यह जो कर था वो ऐसे नहीं था कि पैसे वसूल कर दिये या राजसर वसूल कर लिया इसके दरगत क्या था सरम वसूल किया जाता था जबरन वो भी मुफ्त में यानि किसी राजा को क्या है अपने कारिये करवाने हैं तो वो इस परकार का कर लगा कर यानि ये लगा लगा कर सरम वसूल किया गरता था सरम करवाया करता था सरम का मतलब हो क्या है उनसे महनत करवाना ठीक है जबरन करवाया जाता था यानि उनको ये क् इसके परती किसी परकार का सरमदान नहीं दिया जाता था, उनको पैसे नहीं दिया जाते थे, इसके अलावा मकान बनाने के लिए टेक्स देना पड़ता था, अगर कोई मकान बना रहा है, तो उसको टेक्स देना है, ठीक है, पेड़ पर चड़ने के लिए अगर सीडी का इस् यहां तक की अगर पुत्तर को क्या है अपने पिता की संपति चाहिए तो उत्रादिकारी बनने के लिए ये प्रकार का कर दिया जाता था उनसे तो ये जो सारे कारियं हैं संसादन जो हैं वो एकठा किये जाते थे और क्या करवाते थे राजा इनसे करवसूल करवा के सभी राज्टब वसुल करवा के दुर्ग का निर्मान या मंदिर का निर्मान या सेदा के जो खर्च गुए अगर्दा था उसकी पूर्ति करवाया करती थे तो यह कार्यए थे थे तेकस के दौरा या परसासन था नेक्स पॉ schaut यह एपना परसोरी पर और भू दान का बारे में बात करते हैं अपने नेक्स पॉइंट है परसिस्तियां और भू दान या भूमियनु दान देखो उसमें ये राजा क्या है अपनी शवी को बनाने के लिए कारिये क्या करते थे वो अपने आपका क्या है परदर्शन बहुत ज़्यादा किया करते थे इसके लिए वो क्या है कई परकार के अबिलिये कि आप परसिस्तियां लिखवाया करते थे या फिर भू अनुदान या भूमी अनुदान देना होता था उनको तो भूमी अनुदान के बारे में पढ़ते हैं परसिस्तियों के बारे में पढ़ते हैं पहली चीज आपको समझ लेनी चाहिए कि ये जो परसिस्तियां होती थी ये क्या करवाते थे राजा आपने फाइदे के लिए करवाते थे आपने आपको बहुत ज़्यादा बढ़ा चड़ा कर बहुत ज़्यादा माहान दिखवा कर इनके जो ब्रामन लोग थे विद्वान लोग जो थे लेखते जो थे इनके वो इनको लिखते थे जैसे तमिल में क्या है एक राजा की क्या है मिलती है परस्थि तो उसके बारे में बताया गया है कि उसने क्या है लगबग सभी छेतरों को जीत लिया था बाकी के राजाओं को हरा दिया बूरी तरीके से तो क्या करना उसका संदेश क्या देना चाते थे वो कि यहां का जो रा और अपने राजा की परति वो इस परकार के कारिये क्या करते थे उनकी महांता को दिखाने के लिए वो परदर्शने के हेतु इस परकार की परस्षिस्तियों का निर्मान क्या करते थे। सेस्तियों में तो सिर्फ क्याया है राजाओं के बारे में बख्यान किया जाता था कि वो कितने महान थे लगन इसमें क्या है अलोचना तमक बरन किया गया था कलरन के के दारा जो क्या है उसमें के त्यास के बारे में बहुत जाद आ जानकारी देती है ये वर नन जो था वो समीत के राजान के बारे में के ऑन-धा कि राजाओं के आ है चैके लिए यह है बहुत अच्छा सत्रोत माना जाता है कलहन के दौराल जो रचित परसपृत तौर्षित है तो इस सत्रोत के माध़म से क्या है वो उस समय के कसमीर के राजाओं के बारे में सही यह ठीक ठाग जानकरी का लिछा लगा सकते हैं पूरा तप्वीद नेक्स्ट जो अपना पॉइंट है वो है भूमी अनुदान ये जो राजा थे वो अपने आपको क्या है महांदर परदर्शित करने के लिए बहुत बड़े बड़े छेतरों को क्या है दान में दिया दाता थे और उसमें क्या है भूमी का अनुदान देना क्या है एक महान कृत्ते माना जाता ब्रामन वगेरों को क्या है भूमी का अनुदान दिया जाता था विजे युद्धा जो होते थे वो या आपने आपको जो सूरवीर कहलाते थे वो भूमी का अनुदान देकर इस परकार का कारि करते थे जो क्या है पराय ब्रामनों को दी जाती थी ब्रामनों को दी जाती थी और बाकाइदा उसके लिए क्या लिखवाए जाते थे तमर लेख लिखवाए जाते थे तमर पत्तर पर लेख लिखवाए जाते थे संस्कृति या तमिल वासा वेगेरे में लिखे हुए मिलते ह और जिसके इंतरगत उनके में क्या है राजा की तारिफ की गई है उनके बारे में व्यक्ष्या की गई है कि वो कितने महान राजा है तो ये क्या है परसिस्तियां यह भूमी अनुदान उस समय के राजा के दवारा करवाए जाते थे अपने आपको महान परदर्शित करने के ल यानि अपने रज्य को अगर उनको विक्सित करना है अबने रज्य को महान करना है तो वो बाकी जो छोटे रज्य थे आसपास उनको लूट कर लाते थे उनको धन के लिए क्या है उनके साथ युद किया करते थे जैसे उधार्ण मिलता है कि गुजर परतिहार राष्ट कूट पाल वंस गुजर परतिहार और राष्ट कूट ये तीनों वंस के जो सासक थे वो लंबे समय तक कनोज राज्जे के लेकिन फिर भी क्या है इनको सफलता आपस में लड़ते रहे और इनको सफलता क्या है मिली नहीं इत्यासकार इनसको क्या है त्री पक्षिये संगरस कहते है त्री पक्षिये संगरस कहते है त्री पक्षिये संगरस के नाम से जानते है इत्यासकार इसको अब उस समय के राजा जो थे मैंने जैसा कि बताया सक्ति परदर्शन के लिए क्या करवाते थे बड़े-बड़े मंदिरों का निर्मान करवाया करते थे इसके पीछे कारण था वो अपने सिस्क्ति को महान परदर्शित करना जाते थे अपने देवता month के परती वो अनुवाम सर्दा हुआ करते थी मातर सक्ति परदर्शन का कारिया नहीं था यह अलांकि यह क्या है धनी कठा करके दूसरे चैतरों से या अपने चैतरों में लगान से वसूल करके इस परकार के कार्या किया करते थे लेकिन अपनी संसकर्थी को महान परदर्शन करने के लिए लेकिन कुछ राजा ऐसे हुआ करते थे जो धन के लिए युद किया करते थे लूट मार किया करते थे आज का लास्ट पॉइंट है ये आपकी क्लास का कि धन के लिए युद और इस परकार के यूद्धों के वारे में वर्णन सबसे पहले किया है मुसलिम सासकों के दवारा मिलता है मुसलिम सासकों इस परकार के कार यह बहुत ज़ादा किये है जैसे गजनी अफगानिस्तान के सासक, अफगानिस्तान के गजनी के सासक महमूद जो सासक थे गजनी के, उन्होंने क्या है? जैसे गजनी क्या है? इन्होंने क्या है? उन्ने क्या है? उन्होंने बहुत बार भारत पर आकरमन किया और हर बार यहां के मंदिरों को लूटा, उन्हों को तोड़ दिया, इसके पीछे भी कारण है, कि सासक अपने परदर्शन के लिए सकती परदर्शन के लिए अपनी संसकर्थी को बचाने के लिए इस परकार के जो धांचे हैं मंदिर हैं उनका निर्मान करवाया करते थे लेकिन वहीं क्या है जो दूसरे दुस्मन राजा थे वो उनकी सकती परदर्शन को नुक्षान पहुचाने के लिए उनकी सस्करती को नश्ट करने के लिए अपनी सस्करती का दबदबा बनाने के लिए क्या है उन मंदिरों को तोड़ देते थे और महमूद गजनेवी ने बहुत बार भारत पर अकर्मन किया और हर बार भारत के अकर्मन के दौरान उसने क्या है मंदिरों को भारत के भव्य बड़े बड़े मंदिरों को तोड़ा था जिसमें गुजरात का सोमनाथ मंदिर भी एक है गुजरात का जो सोमनाथ मंदिर है वो भी इसका एक उधारन है कि इसने यहाँ पर आकर इस परकार के बड़े-बड़े मंदिरों को मनुक्षान पहुँचाया तोड़ा और यहाँ के मंदिरों को लूट कर ले गया और इसका फाइदा क्या किया इसने अपनी राजधानी बनवाने में वो पैसे को लगवाया सारे धन का यूज कहा किया उसने राजधानी बनाने में लगा दिया गजने के अंदर धनी बनाने के लिए तो नेक्स्ट क्या है इसी के अंदर यह जो सुल्तान महमूद था इतिहाशकार था, साथ ही साथ यह क्या है, वर्तांत लेखक था, यानि अपने एक्सपिरियंस के अधार पर अपनी यात्रा के वर्नन को यह है, लेखा करता था, तो वहां के बारे में लेखा जोखा लाने के लिए काम सोपा गया, यानि भारत के बारे में लेखा जोखा लाने के लिए काम सोपा गया अल बिरुनी को और इसने किताब लिखी थी किताब अल हिंद नामक पुस्तक लिखी थी इसने और उस किताब के अंदर इसने क्या है संपूर्ण वर्णन किया भारत के इच्छेतरों का और इस किताब को लिखने में क्या है इसने बारत के विद्वानों इसनोने ली कि उतना अच्छे से लिखना नहीं आता था उसको जो बहुत जदामास है उनके बारे में वर्णान मिलता है कि इन जो विदेशी आकरमनकारी राजा थे जैसे महमुद सुल्तान महमुद था इनके साथ टकर लेने वाले जो राजा थे वो चाहमान राजा थे इनके साथ टकर लेने वाले राजा कुन थे चाहमान राजा जिनको बाद में चोहान वंस के नाम से जाना जाता है इन्होंने विद्यशी आकरमनकारियों को रोकने का प्रियास किया और अपना छेतर क्या है दिल्ली और अजमेर की पास आसपास क्या है अपना शासनिय छेतर है इसके बारे में इस वंस के सबसे महत्वपुन राजा पर्थवी राज तृत इसके कवर्नर मिलता है जिसने मोहम्मद गोरी को मोहम्मद गोरी ग्यारा सो एकक्याढमें के अंदर हराया था युद में और क्या है बाद में 1192 में इसको प्रत्वीराज चोहान को दोके से हरा दिया गया जो महमूद गोरी सासक था महमूद नहीं है सोरी महमूद गोरी जो सासक था वो उसको 1192 में हराने का कारिया किया इसने एक महान सासक था अरब का महमूद गोरी तो बाद में 11 सुबान में ये कहा हार जाता है स्वेम पर्थ्वी राज चुहान और ये जो साथ से ठेतर था इसका आज मेर और दिली का वो हाथ में आ जाता है बोरी वंस या मुसलिम सासकों के अंदर गत तो आज के इस चेप्टर में क्या है यहीं तक अध्यन करते हैं आगे का चेप्टर अपने नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे तो इस यहां तक के चेप्टर को आप अपनी बुक से पढ़े और उसके बाद रिवाईज करें इसको